हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारा YouTube channel quick learner QL में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को कंप्यूटर ऑपरेटर की जो जॉब इंटरव्यू होता है उसमें जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछा जाता है वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों उससे पहले यदि आप आ, Computer Operator job के बारे में डिटेल जानना चाहते हैं कि इसका वैकेंसी किस किस फील्ड में आता है, कब कब आता है, उसके बाद में क्या क्या क्वालिफिकेशंस डिमांड किया जाता है, तो इस पर वीडियो हम पहले ही बना करके अपलोड कर चुके हैं। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप वहां से जा करके ये वीडियो देखने के बाद वो वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को हम आ, इस सारा क्वेश्चंस एक एक करके बताते हैं। दोस्तों उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि सारा क्वेश्चंस को आप नोट कर दीजिएगा, मतलब सारा पॉइंट जो हम बताने वाले हैं उसको आप नोट करते चलिएगा, ताकि आप इस सारे पॉइंट पे आ, अपना प्रिपरेशंस कर सको और जब भी आप इंटरव्यू देने के लिए जाओ तो अपना बेहतर करके आओ। और ताकि जब दोस्तों यदि आप इंटरव्यू में बेहतर करिएगा तो जॉब मिलने का जो पॉसिबिलिटी है वो 99% आपके फेवर में रहेगा। तो चलिए आप लोग को एक एक पॉइंट करके बताते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम बताएं कि कंप्यूटर ऑपरेटर की जो इंटरव्यू होता है उसमें आपको कंप्यूटर से ही रिलेटेड ज़्यादा चीज़ पूछा जाता है। आपका पर्सनल जो भी क्वेश्चंस होता है जैसे कि आपका क्वालिफिकेशंस वगैरह, तो ये बहुत कम पूछा जाता है, तो सबसे ज़्यादा कंप्यूटर से रिलेटेड होता है। तो अभी जो पॉइंट भी होने वाला है वो सारा का सारा तकरीबन कंप्यूटर से ही रिलेटेड होने वाला है। तो दोस्तों सबसे फर्स्ट पॉइंट है कंप्यूटर के बारे में, जैसे कि कंप्यूटर से आप क्या समझते हैं, कंप्यूटर के फ़ायदे बताइए, कंप्यूटर के नुकसान बताइए, ये सब फर्स्ट में है। उसके बाद में दूसरा जो क्वेश्चन है वो ये कि हार्डवेयर क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, यानी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच का आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो वो है एम एस एक्सेल्स और एम एस वर्ड। दोस्तों इसके बारे में आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि एक कंप्यूटर ऑपरेटर को मैक्सिमम काम एम एस वर्ड या फिर वर्ड पैड पे ही काम करना पड़ता है। तो दोस्तों वर्ड पैड के बारे में आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद आगे बढ़ें तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपके टाइपिंग स्किल्स के बारे में। दोस्तों चौथा क्वेश्चन हो गया आपके टाइपिंग स्किल से रिलेटेड, यानी कि आपको टाइपिंग आता है या नहीं। तो दोस्तों टाइपिंग में आपको ये भी पूछा जा सकता है कि हिंदी टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग, उसके बाद में कितना की स्पीड से आप टाइपिंग कर लेते हो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। दोस्तों टाइपिंग की जब बात आती है तो प्रैक्टिकल भी बहुत बार इंटरव्यूअर आपसे करवा लेता है, आपको बोलेगा ठीक है आप ये सेंटेंस यहाँ पे टाइप करके बताओ, तो वो ऐसे करके टेस्ट भी करता है। तो आप अपना प्रैक्टिकली भी इसको टेस्ट करके रखिएगा और बाकी आप जितना वर्ड पर मिनट बना पाते हैं वो आप वहाँ पे बताइएगा। तो ये फोर्थ क्वेश्चन टाइपिंग से रिलेटेड हो गया।
दोस्तों, अब पांचवा क्वेश्चन की बात करें तो पांचवा क्वेश्चन रिलेटेड रहता है शॉर्टकट की से। शॉर्टकट की आपको तकरीबन तकरीबन हर का आना चाहिए, क्योंकि जैसे कि कट का, कॉपी का, पेस्ट का, सेव का, ओपन का, ये सब सब का शॉर्टकट की होता है। तो दोस्तों आपको शॉर्टकट की के बारे में पूरा नॉलेज होना चाहिए। तो आप क्या कीजिएगा कि गूगल से सर्च कीजिएगा शॉर्टकट की, आपको सारा एक फाइल में मिल जाएगा। आप वहां से उसको नोट डाउन करके सारा कुछ आप पढ़ लीजिएगा। वैसे भी दोस्तों जो आदमी कंप्यूटर से रिलेटेड वर्क करता रहता है तो उसको तकरीबन तकरीबन शॉर्टकट की के बारे में अच्छा नॉलेज हो जाता है। तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं, यदि आपसे कोई भी चीज़ का पूछा जाएगा तो आप आराम से बता सकते हैं। और यदि आपको नहीं आता और आप कंप्यूटर ऑपरेटर बनना चाह रहे हैं तो आप इस पर भी आ, अपना विश्लेषण कर लीजिएगा, आप अपना इस पर भी स्टडी कर लीजिएगा। वहीं दोस्तों छठा क्वेश्चन की बात करें तो छठा क्वेश्चन आ जाता है आपका मेमोरी कार्ड से रिलेटेड। जैसे आपसे ये पूछा जा सकता है कि मेमोरी कार्ड रैम के बारे में, रोम के बारे में, कि ये सब क्या काम करता है, इसका फंक्शंस क्या है, इसका यूजेस क्या है, इस सबसे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चंस बन जाता है आपका सोशल मीडिया से रिलेटेड। दोस्तों आपसे ये पूछा जा सकता है कि सोशल मीडिया के बारे में आप क्या समझते हैं, उसके बाद में आपको सोशल मीडिया हैंडल करना आता है कि नहीं। सोशल मीडिया कहने का मतलब व्हाट्सएप, फेसबुक। दोस्तों ये तो नॉर्मली हर किसी को आता है, लेकिन इंटरव्यूअर ये पूछना चाहता है, ये जानना चाहता है कि आपके अंदर इसके लेकर के क्या भाव है या फिर आप इसका प्रयोग किस लेवल तक कर पाते हैं। तो ये वो जानता है, भले ही बहुत छोटा पॉइंट है लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है। दोस्तों अब वही नेक्स्ट आगे बात करें तो आपसे प्रिंटर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा जाता है। प्रिंटर से कहने का मतलब कि आप जो भी वर्ड पैड पे काम करोगे या फिर एम एस वर्ड या एम एस एक्सेल पे आप काम करोगे उसको आप प्रिंट कर पाओगे कि नहीं। तो प्रिंटर से रिलेटेड आपसे ये पूछा जाएगा कि मान लीजिए इतना सारा पेपर है, आप प्रिंट कर पाओगे कि नहीं, प्रिंट कैसे करना है, प्रिंटर कैसे फंक्शन करता है, तो ये सब चीज़ आपसे पूछा जाएगा। तो आप इस पर भी आ, अच्छा से स्टडी कर लीजिएगा। दोस्तों अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका ईमेल या फिर जीमेल से रिलेटेड। मतलब कि आपको ईमेल यदि भेजना है तो आप भेज पाएंगे या नहीं, उसके बाद यदि आपको आ, कोई ईमेल भेजा है तो आप कैसे चेक करोगे, रिसीव कैसे करोगे, तो इन सब से रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। उसके बाद इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चंस पूछा जा सकता है कि ईमेल का यूजेस क्या है, किस लेवल तक हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अब ने, नेक्स्ट क्वेश्चंस और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। दोस्तों हम इसमें अपना एक्सपीरियंस भी बताने वाले हैं। जब हम कंप्यूटर ऑपरेटर का इंटरव्यू देने के लिए गए थे तो हमसे क्या-क्या क्वेश्चंस किया गया था और क्या-क्या हमसे प्रैक्टिकल लिया गया था, तो वो भी बताएंगे। लेकिन उससे पहले हम लास्ट में आप लोगों को ये एक चीज़ बता देते हैं कि आपका पर्सनल से रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा। पर्सनल कहने का मतलब है कि आपका क्वालिफिकेशन से रिलेटेड, उसके बाद में आपका एड्रेस, ये सब, उसके बाद में आप इससे पहले कोई काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, अभी आप क्या कर रहे हैं, तो ये सब कुछ कुछ आपका क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये तो लास्ट क्वेश्चन रहा। अब हम आप लोगों को अपना एक्सपीरियंस बताते हैं जो हम खुद Interview देने के लिए गए थे तो हमसे क्या-क्या क्वेश्चंस पूछा गया था और क्या-क्या प्रैक्टिकल करवाया गया था। तो दोस्तों जब हम इसमें गए थे Interview देने के लिए तो पहली बात तो सोर्स पैरवी के साथ गए थे, मतलब कि इसका डायरेक्ट ऐसा वैकेंसी नहीं पता चलता कि हर आदमी ओपनली जाकर के Interview दे दे, तो पैरवी के साथ गए थे। तो जब हम पहुंचे वहां पे तो सबसे पहले हमसे ये पूछा गया कि आपको हिंदी टाइपिंग आता है। पहले तो नाम वगैरह पूछ लिया गया, उसके बाद में पूछा कि हिंदी टाइपिंग आता है, तो बताएं हाँ आता है। दोस्तों जैसे ही बताएं आता है, पूछ दिया गया कितना वर्ड पर मिनट मार लेते हो, हम बोले अप्रॉक्स थर्टी वर्ड पर मिनट हम हिंदी टाइपिंग कर लेते हैं। तो तुरंत हमको एक हैंड रिटन में सीट था, लिखा हुआ एक एप्लीकेशन था, वो हमको दे दिया गया। अब बोला गया कि जाओ वहाँ सिस्टम लगा हुआ है, उस पर ये लेटर को टाइप करके ले आओ। हमको दे दिया गया वो लेटर टाइप करने के लिए। जब हम वो लेटर टाइप कर लिए तो हम बताने के लिए गए कि लेटर टाइप कर लिए, तो वो हमको बोला कि वहाँ पे बगल में प्रिंटर था, तुम प्रिंट क्यों नहीं किया? तो हम बोले कि ये तो हमको बताया नहीं गया था कि प्रिंट करके लाना है। तो दोस्तों यहाँ से देखिए मेरा जो सबसे बड़ा फॉल्ट था, हमको बोला गया था कि जाओ ये लेटर टाइप करके ले आना, तो हमको वहाँ से प्रिंट करके लाना था, लेकिन हम क्या गलती किए, प्रिंट नहीं करके गए, मेरा पहला गलती। उसके बाद हम गए, जब ये बताएं तो बोला कोई बात नहीं, वो खुद चल के आया, देखा, बोला हाँ ठीक है, टाइपिंग ठीक था। उसके बाद में हमसे बोला कि ईमेल भेज लेते हो, और यदि कोई ईमेल भेजेगा तो रिसीव कर लेते हो? तो बोले हाँ। हमको ईमेल भेजने के लिए दिया गया, ईमेल भेज दिए। आ, उसके बाद कुछ कुछ ईमेल आया हुआ था, बोला कि वो सब खोलो और ये डिपार्टमेंट का एक ईमेल आया है वो हमको ढूंढ करके बताओ, वो बता दिए। लेकिन दोस्तों जब फाइनली बोला गया हमको कि इस इस प्रकार का काम है, तो थोड़ा सा मेरा भी मन नहीं था काम करने का वहाँ पे, क्योंकि प्राइवेट था, तकरीबन चौदह पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी पर बात हुआ था। लेकिन आ, उधर से भी अच्छा रिप्लाई नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि आ, वो एक गलती हम कर चुके थे कि प्रिंट करके हम नहीं ले गए थे, तो उसको लगा कि इसके अंदर कोई ना कोई खामी है, इसको जो कहते हैं वो नहीं सुनता है, मतलब कि ये परफेक्ट लड़का नहीं है इस ऑफिस के लिए। तो दोस्तों इस कारण हमको रिजेक्शन मिला था। तो ये गलती आप ना कीजिएगा, आप बिल्कुल बढ़िया से मन से आ, अपना ध्यान दीजिएगा Interview के ऊपर, और आपको जितना कहा जाएगा उसको पूर्ण करने का कोशिश कीजिएगा। तो दोस्तों इसका वैकेंसी से रिलेटेड, job से रिलेटेड, क्वालिफिकेशन से रिलेटेड वीडियो देखना है तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो वो वीडियो आप जाकर के देख लीजिए, आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा।
तो दोस्तों इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन भी दबाइएगा। दोस्तों वीडियो यदि अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने सारे दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।